चन्द अब आयम कपबल देव सर्ख मैं आज केमिस्ट्रीー कलास 12 के बारे मेंदिस्क्राइब कर रहे हैं उस शेप्टर का नाम जान लिए है निकल कानेटिक्ट कрем क làm कानेटिक से सबसे पहला वार्ट साथरे क슬कानेटिक्स है इसमें से कलास 12 के लिए या आइटी के लिए या नीट के लिए आप इसके फ्यूचर को जा लिए हम कलास 12 की बात कर रहे हैं तो सब से ज़्यादा कुस्षन नहीं तो कम से कम दो कुस्षन जरूर पूछा जाता है जिसमें से एक अबजेक्टिव रहता है दूसरा पहला कुस्षन की एक याद करके रखिएगा आपको कभी भी कोई प्रोब्लम होगा तो आप बिंदास होके वाट्सएप पर भीज़ दीज़ेगा या तो मेरा वाट्सएप नंबर है तो उसका मैसेज कर दीज़ेगा लेकिन हम जो भी पढ़ाएंगे तो हाईयर एजुकेशन के लिए मिन से हाई लिमिटेशन रखेंगे पहला कुसाने की केमिकल करनेटिक्स दो परपस के लिए काफी इंपोर्टेंस से कलाश 12 के लिए और दूसरा परफंस के लिए आई आई टी के लिए या नीट का पढ़िछा दे रहा है उसके लिए पर तेक साल याद करके रखीगा पर तेक साल आई नुमेरिकल ही होगा नुमेरिकल ही पूछा जाता है नुमेरिकल प्रॉबलम ही होगा लेकिन याद करके रखेंगे आप सभी स्टुडेंट्स रिक्वेस्ट करते हैं इस चैप्टर को इग्लॉर नहीं करेंगे सबसे अगर क्लास 12 में अगर इसका अब्जेक्टिव भी पूछा जाए रहा है तो याद करके यह नुमेरिकल तर्म की अधार पर है नुमेरिकल तर्म की अधार पर पूछा जाएगा इसलेकर सभी स्टुडेंट्स से आप लोगों को रिक्वेस्ट कर रहे हैं इस कलास को अ पूछे और इसको सन को फीर से आप पूछ लेजए पीर से समझ लीज़ेगा वह याइज बूर्ड हो याई आइस लोड हो या बिहार बोड हो सभी बोड के जाएगा दूसरे बात कि जो कलास जो ट्वैल्ब है उसमें तीन टैपस का कुछन हो सकता है एक अब्जेक्टिव के परपस से हो सकता है एक सौट नोट के हो सकता है एक लॉंग को सब्सक्राइब करना चाहरे हैं सबसा पहला वर्ड से के चैंकल करनेटिस कहेंगे किसको वाड़ इसके बारे में जनकारी लिजी आए इसके बारे में कुछ वर्ड बोलते हैं उस पर गौर कीजिएगा तो इसका एंसर आपको देने में काफिस सुब्दा होगा जिस परकार से अब अब दो देखिए तो सबसे पहला वाड़ से कि हम केमिकल काइनेटिस कहेंगे किसको तो एक मीनिंग याद करके रखिएगा चैंकल करनेटिस एक बांच है वह बांच है फीजिकल केमिस्टी का बांच है जिसमें हम लोगा स्टेडी करेंगे दो पॉइंट को पहला जो स्टेडी करेंगे दूसरा जो पॉइंट से स्टेडी करेंगे करेंगे बावर री एक्षन मेकेनिज्म याद करके रखिएका री एक्षन मेकेनिज्म का तो आप लोगों को कभी भी पूछा जाए कि वाट इजर केमिकल काइनेटिस टाफ डिफनेशन बिल्कु सिंपल सा बो रीक्षन और किसके बारे में रीक्षन मेकेनिज्म करेंगे इसका मतलब है कि कैमिकल काइनेटिस का कभी भी डिफनेशन पूछा जाए बिल्कुं सैलेंट मूट से डिफनेशन दीजिएगा केमिकल काइनेटिक्स इज बरांच और फीजकल कमेश्टी याद करके रखिएगा कि चैनिकल कानेट्स कानेटिक्स इज बरांच आफ फीजिकल केमेस्ट्री वेटेपल साइट इलसमीट वेट बिलसमीट with rate of reaction rate of reaction and reaction making reaction mechanism mechanism is known as उसी को हम बोलेंगे rate reaction इसका मतलब है कि आप से अगर question पूछा जाए कि chemical kinetics कि सको कहेंगे तो सींपल साइदिफिनेशन बोलिएगा चैनल काइनेटिक्स इज ब्रांच और फिजिकल केमेस्ट्री विच डिल्स विथ किसके बारे में रेट आप रियक्शन एंड रियक्शन में इस नोन एज क्या बोलेंगे हम कैम कर नेटिक्स इसको लीख डालिएगा आप लोग जञाख आपनेटिक्स मेंडिकीऊ पॉलेंट कि ऑपला वीड़्स है की रियक्शन किया है भी रियक्शन तो आप लोग कुछ SIMPL सी बात हैं के रियक्शन के बारे में आप जानते होंगे लेकिन क्या जानते है रियक्षन तो छोटा सा पड़ पाइट पर जाईए की रियक्षन से में कमेस्टि में जानते हैं तीर फि Uranus overtime ढून से नशनदर कमेश्टूर पहला है कि कमेस्टी में परे होंगे आप लोग फीजिकल के मिस्टी परे होंगे सिसर Αंपर होंगे हैं इनारगेनिक के क ότι इनारगेनिक केमिस्टि पढें हुँगे तीसरा में पर ओंगे और धेलिक केमिस्टि लेकिन याद करके रखिए और गेनिक केमिस्टिंटर है हम लेकिन आप से यदि यह पूछा जाए किष्भाक्य केमेकल डियक्शन है defensory जो रियक्षिन है केमकल जो रियक्षिन होता किसमें होता किसमें होता क्या फिजिकल में होता या इन और गेनिक में होता है या और गेनिक में होता तो आप सिंपल साइन सर्देश जेगा कि मुस्टली जो रियक्षिन होता है मुस्टली का मतलब है ज्यादा से ज्यादा रियक् यह वरां पर नहीं होता है इसलेकर आप लोगोह से ध्यान में रखियेगा अगर कोई पूछा जाए केंकल रियक्शन होता किसमें है तो बोलेगा कि प्रिशन एकर में प्रीया को टार रखते हैं इसका मतलब कि सेबर्ल रे क्षिर होता इंगेनिक और किसमें और गैनिक भिनाव्क में इसमें से इस स्यवरल रियक्षन में जिए से यह करके रखिए यह भी रियक्षन में याद करके रखेंगे कि कितने टैपस के इसका मतलब सब्सक्राइब करके रखेंगे इसको बोलेंगे इसका मतलब अधी को पूछा जा कि होता है तो पूरे पूरे कमेस्ट्री में दो पार्ट में होती नर्गेनिक और किसमें और isसे लेकर आप यह भी बोल सकते हैं कि बहुत सारा रियक्षिन होती है या तो रलित किस में और इसमें इसमें से जो संभी आडिंश neural जानिन पहते अश्वी आई वाइगा पहर水 से और जा रहे सोली अटिसके बारे में हम को रहे चैनकारी कि यह लीख्णाँ बॉलें उसको आले है क्या लिखेंगे है बेखना लेती है किसमें होती है इन और किसमें और गेनिक में दुसा पॉइंट लिखेगा कि इस परकार से आप पहले लिख लिए तब हम बात कर रहे हैं तो इस रिक्सन को इस परकार से पहले लिख लिए वर्ड्स को तो हुआ इस वर्ड्स को किस तरीकास लिक्षेगा दा से ब्रेक्षन बहुत सारा रियक्ष्ण होगा से ब्रेक्ष नोगा रियक्षन होगा अकर अकर में सो होती है आकर स्फ इन इन ओर गेनिक और गेनिक में इन विच इसमें इसे इन वीच जो समझे रियक्षिन है सम्री एक्षिन से आर है आर है फास्ट है साम रियक्शन सार सम रियक्शन्स आर शलो है एंड रियस्ट रियक्शन जो बच चुके हैं रियस्ट रियक्शन आर बोलेंगे मोडरेट रियक्शन है मोडरेट रियक्शन है इसका मतलब है कि हम लोग जान चुके हैं कि रियक्शन कितने टैप्स की हो चुके हैं बोरे इसका मतलब हम जान चुके हैं कि रियक्शन में भी हो सकता है रियक्शन आर कलासिफाइड करेंगे बोरे कलासिफाइड in two q基本 2 qod 3 में लिखेंगे 3 category में लिखेंगे आ लानाक चीघ इंगे आ इंटे के लाम करेंगे पारले लिखेंगे फास्ट रियक्तितांगा डूसरा नाम। लिखिय का बो chemical === इन टेनियास इंटेनियस इन टेनियस क nightmare reaction सोलो एक्शन तीसरा रिएक्षन का नाम लिखेगा बहुरे है । मोड्रेय्ट रिएक्शन एक्षन मोड्रेय प्रैक्शन यह करेंगे लेकिन आप लोग सभी से रिक्वेस्ट है अगर जो एस्टुडेंट नहीं समझे होंगे तो मेरा वाट्सअप नमबर ले लिजे उस पर आप मैसेज करेंगे और जो भी अगर बुराई भी लगेंगे तो आप अलबेज इस पर मैसेज कर सकते हैं कि क्या बुराई है और क्या अच्छ समप्त होता है नेक्स टाम में हम कल क्लास मिलेंगे आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि जी कोमेंट जरूर भीजिएगा थैंक